Good morning children. आज हम इंग्लिश में lesson number eleven saving trees पढ़ेंगे, जो कि पेज नंबर 111 पर है। तो अब हम यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। लेसन नेम तो आपने देख लिया, Saving Trees. ट्रीज मीन पेड़, सेविंग मीन बचाना, पेड़ों को बचाओ। ठीक, अब हम यहाँ चित्र देख रहे हैं, ये आपको पिक्चर दिख रही है, ट्री दिख रहा है सबको। आप सबके आसपास बहुत सारे ट्रीज हैं, स्कूल में भी हैं ट्रीज। तो उससे संबंधित बहुत ही अच्छा लेसन आया है यहाँ पर, जिसको आपने बड़े ध्यान से पढ़ना है और समझना है। तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसका रिप्लाई आप आसानी से कर सकते हैं। मैं फर्स्ट क्वेश्चन रीड कर रही हूँ। Name some trees that you see in your surrounding. Name some trees, कुछ पेड़ों के नाम बताइए, दैट you see, जो आप देखते हैं, इन योर सराउंडिंग, अपने चारों ओर। आपके आसपास जितने भी पेड़ हैं उन सबके नाम बताइए। मैंने यहाँ पर लिखा है neem tree, peepal tree, mango tree, jamun tree. आप कुछ भी लिख सकते हैं जो आपके आसपास ट्री हैं। ज़रूरी नहीं है आपने यही नेम लिखने हैं, आपके आसपास कोई दूसरा ट्री भी है तो आप उसका नाम भी यहाँ पर लिख सकते हैं। बेनियन ट्री भी लिख सकते हैं। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you ever planted a tree? क्या आपने कभी किसी पौधे को लगाया है, कोई पौधा लगाया है? वेयर, वेयर मीन कहाँ, एंड when, when मीन कब, and when did you plant it, और आपने इसे कब लगाया था और कहाँ पर लगाया था। Yes, I had planted a mango tree on my first day in the school. हाँ, मैंने एक आम का पेड़ लगाया था अपने स्कूल में जब मैं पहले दिन स्कूल में गई थी। I planted it in my school. मैंने इसे कहाँ पर लगाया? अपने स्कूल में लगाया था। ठीक, आप भी यही लिख सकते हैं। उसके बाद next question, what do you we get from trees? हम पेड़ों से क्या लेते हैं, पेड़ हमें क्या देते हैं? आपको पेड़ों से क्या क्या मिलता है? आपने हिंदी में थर्ड क्लास में पाठ पढ़ा था औषधियाँ वाला, तो वही ये देखिए, वही हिंदी में था, ये इंग्लिश में है सेम। हमें क्या क्या मिलता है? We get fruits, wood, medicine from trees. हमें फल मिलते हैं, लकड़ी मिलती है, दवाइयाँ मिलती हैं, कहाँ, किससे? पेड़ों से। ये भी समझ में आ गया। उसके बाद अगला question, why should we not cut trees? हमें पेड़ क्यों नहीं काटने चाहिए?
बताइए इसमें आप क्या बताएंगे? We should not cut trees because they are very useful for us. हमें पेड़ों को नहीं काटना चाहिए क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही बहुत बहुत ज़्यादा लाभदायक हैं। ठीक, ये आपको समझ में आ गया। ये आपसे प्री रीडिंग के क्वेश्चन थे। उसके बाद अब हम लेसन को रीड करते हैं नेक्स्ट पेज पे। यहाँ से हम पढ़ना शुरू करते हैं। Anaro, a girl of nine, lived in a mountain village in the Garhwal Himalayas. Anaro एक लड़की का नाम है जो कि नौ साल की है। लिव्ड मीन रहती है कहाँ पर? पहाड़ी गांव में। माउंटेन मीन क्या होता है? पहाड़ी क्षेत्र। पहाड़ी गांव में कहाँ पर? इन द गढ़वाल हिमालय, हिमालय के गढ़वाल में, गढ़वाल हिमालय में अनारो जो नौ साल की एक लड़की है वो एक पहाड़ी गांव में रहती थी। It was a small village surrounded by many green ash trees. यह जो है एक छोटा सा गांव था जो कि सराउंडेड मीन घिरा हुआ था by many green ash trees, बहुत सारे हरे भरे ऐश मीन क्या होता है? सदाबहार, सदाबहार के पेड़। यह एक बहुत ही छोटा गांव था जो कि बहुत हरे भरे सदाबहार के पेड़ों से घिरा हुआ था। यहाँ तक समझ में आ गया आपको? आगे हम पढ़ते हैं। The river Alaknanda flowed nearby singing and dancing in a zigzag way. River mean नदी, अलकनंदा नदी का नाम है। फ्लोड मीन बहती थी, नियर बाय पास में ही, सिंगिंग मीन गाना, डांसिंग मीन नाचना, in a zigzag way. Zigzag क्या होता है? टेढ़े मेढ़े। अब टेढ़ा मेढ़ा क्या होता है? ये देखिए मैंने जिग जैग का पैटर्न बना रखा है। आपने फर्स्ट क्लास में जेड फॉर जिग जैग पढ़ा था ना, ये वही मैंने ये देखिए टेढ़ा मेढ़ा ऐसी रास्ता सा बना दिया, ये जिग जैग का पैटर्न है। तो अब ये क्या है यहाँ पर? द रिवर अलकनंदा, वहाँ पर नदी अलकनंदा नंदा नदी बहती थी पास में ही, जो कि नाचती हुई और गाती हुई टेढ़े मेढ़े रास्तों से वहाँ से जाती थी। यहाँ तक समझ में आ गया? फिर से पढ़े हम। अनारो नौ साल की लड़की थी जो कि गढ़वाल हिमालय में पहाड़ी क्षेत्र में रहती थी और उसका गांव जो था बहुत सारे सदाबहार के पेड़ों से घिरा हुआ था, यानी कि उसके गांव में बहुत सारे हरे भरे पेड़ थे और पास में ही अलकनंदा नदी वहाँ पर बहती थी और वो नदी ऐसी लगती थी जैसे टेढ़े मेढ़े रास्तों से गुजरती थी, नाचती हुई और गाती हुई।
People got firewood, fodder for their cattle, wood for their houses and farm tools from the forest. People mean लोग, लोग, फायरवुड मीन लकड़ी, कौन सी लकड़ी? ईंधन की, जो चूल्हे में जलाते हैं। लोग वहाँ से ईंधन की लकड़ी प्राप्त करते थे। फॉडर, फॉडर मीन पशुओं का चारा, for their cattle, cattle mean पशु, अपने पशुओं के लिए पशुओं का चारा भी प्राप्त करते थे। कहाँ पर? उस जंगल में से जो पास में ही था। और वुड फॉर their houses, लकड़ी भी उनको अपने घरों के लिए प्राप्त होती थी। And farm tools from the forest, और उस जंगल से वो अपनी खेती के लिए औजार भी प्राप्त करते थे, उनको वहाँ से मिलता था। Anaro used to spend her time in the forest with her grandma. Anaro जो थी वो ज़्यादातर अपना समय कहाँ बिताती थी? जंगल में ही, with her grandma. Grandma mean दादी, ग्रैंडमा मीन दादी। आपकी भी दादी है ना, आप भी अपनी दादी के साथ बहुत समय व्यतीत करते हैं। ऐसे ही अनारो भी अपना बहुत सारा समय अपनी दादी के साथ जंगल में बिताती थी। She played under ash trees and felt very happy among them. वो क्या करती थी? उन सदाबहार पेड़ों के पास नीचे खेलती रहती थी और बहुत ही खुश, खुशी का अनुभव करती थी उन पेड़ों के आसपास रह के। तो ये आपको यहाँ तक समझ में आ गया? फिर से पढ़ें। लोगों को उससे क्या मिलता था? जंगल से लकड़ी भी मिलती थी, पशुओं के लिए चारा भी मिलता था और अपने घरों के लिए लकड़ी भी मिलती थी, और जंगल से और क्या मिलता था? खेती के औजार भी मिलते थे। तो अनारो जो क्या करती थी, जब उसकी दादी जंगल से ये लकड़ी लेने जाती थी तो वो भी अपनी दादी के साथ जाती थी और जंगल में ही खेलती रहती थी और बहुत ही खुश, खुशी का अनुभव करती थी। आगे देखें, grandma would say to her, ये देखिए, ये चित्र में आपको दिख रही है अनारो, इस चित्र में देखिए ये अपने जंगल में पेड़ों के साथ खुशी का अनुभव कर रही है, उन्हें हग कर रही है, गले लगा रही है। तो आगे पढ़ते हैं हम। Grandma would say to her, trees are our friends. दादी उसको कहती थी अनारो को कि ट्रीज जो हैं, पेड़ जो हैं, हमारे बेस्ट फ्रेंड हैं, हमारे अच्छे दोस्त हैं। They give us fresh and pure air.
वो हमें क्या देते हैं? ताज़ी और शुद्ध हवा देते हैं। फ्रेश मीन ताज़ी, प्योर मीन शुद्ध हवा देते हैं। कौन देते हैं? पेड़। The earth looks beautiful with trees. और ये जो धरती है, पृथ्वी है, ये बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। किसके साथ? जब इस धरती पर बहुत सारे पेड़ हैं तो ये धरती बहुत ही खूबसूरत दिखाई देती है। So we should grow and save trees. इसलिए हमें क्या करना चाहिए? हमें अधिक से अधिक पेड़ उगाने चाहिए, लगाने चाहिए और इन पेड़ों को बचाना चाहिए। तो बच्चों, इसी वीडियो में हम यहीं तक पढ़ते हैं। अगली वीडियो में हम यहाँ से समझेंगे। Thank you.